दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चले बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप हमें कॉमेंट वक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अप तरी जन्रल टिकट से यात्रा कर सकेंगे कोरोना माहमारी को लेकर रेलवे ने वर्स 2019 में एकस्पेस वाख सफर फास्ट रेनों के जन्रल कोचों में यात्रा के लिए आरची टिकट के अन्यवारता खतम कर दी इस समद में पूरू माध रेलवे के सिप्यारों विरेंद्र कुम पे महंगा एक मार्च से आपके सर में बदल गया है गैस का दाम जहां रोस युक्रेन के जंग के बेच एक मार्च को अलपेजी सिलेंडर के नए रेट जारी हो गये हैं सिलेंडर के रेट में 105 रुपे का इजापा हुआ है यह इसापा कॉमर्सल सिलेंडर में किया गया है और बहुत हद दक समभावे कि 7 मार्च के बाद घरेलू अलपेजी सिलेंडर भी महंगा हो जाएगा क्योंकि अभी उत्तर पर देश विदानसबा चनाव के चेटे चरन की वोडिंग 3 मार्च और 7 चरन का मदान 7 मार्च को है ऐसे में 7 मार्च के बाद आफात आ सकती है आपको ब अगली बड़ी ख़बर 5 मार्च तक मिलेगा एस्टेट का अंग पत्र 2-5 मार्च तक 17,000 को दिया जाएगा अंग पत्र राजेंदर नगर में बनाया गया है काउंटर जिह अभियार विदाले परिचा समीती द्वारा आउजीद एस्टेट परिचा 2019 के अंग पत्र वित्रन के लिए पत्ना के राजंदर नगर में काउंटर बनाया गया है सिंटर पर 5 मार्च तक 17,000 स्टुडेंट को अंग पत्र दिया जाएगा पत्ना जिले को प्राप्द अंग पत्र के कोल सेंग के लगबग 17,000 है सबी अभियरतियों से या अपिल है कि वो अपनी सुविदा नुसार वित्रन सल्राज के अबाला कुछ भी दालाए राजंदर नगर पत्ना में बनाए गए काउंटर से अंग पत्र रेसीव कर ले अगली बड़ी ख़बर अगले महीने बिहार में बंपर बहाले 47,000 प्रदान सिक्चकों को और प्रदान अईदकवोकों की होगी नियुकती जानिये कैसी होगी नियुकती जिया बिहार में अगले महीने सरकार बंपर बहाले करने जा रही है अप्रेल महीने में बिहार के सरकारी स्कुल में लगबग 47,000 प्रदान सिक्चकों और प्रदान अईदकवोकों की नियुकती के लिए विगापन निकाला जाएगा राज सरकार के प्रारामिक विदालयों में 40,506 प्रादान सिक्षकों और मायदमिक कुछ मायदमिक विदालयों में 6,421 प्रादान एडबोकों की नियुक्ति करने जा रही है साथ ये आपके जानकारे के लिए बता दे के दोनों पदों पर नियुक्ति के लिए लिखित परिचा होगी जिसमें डेड़ सो वस्तोनिष्ट सवाल पुछ जाएंगे अगली बड़ी काबर 11 मार्च के बाद सरी छेतर में नहीं चलेंगे डिजल वाले ती पहिया वाहन यानि ओटो के परिचालन पर रोक लगा दी जाएगी परिवान विबाग के बजट में बिहार स्वच इंदनी योजना 2019 के अंतरगत पाटना नगर निगम दाना पूर खागोल और फुलवार सरीप नगर परिसत छेदर की सिमा में डिजल चलीत आटो को परिचलन बंद हो जाएगा जानकारी के अनुसार राज़ाने में 35,000 से अधिक आटो चलते हैं इसमें 70,000 आटो C&G में तबदिल हो चुके हैं इसमें अब मातर 7,000 डिजल चलीत आटो पटना जिले में चाहिए इन्हें भी एक महने के भीदार C&G में तबदिल कर लिया जाएगा C&G में तबदिल करने के लिए आटो चालकू को परिवान विबाग के और से नुदान दिया जा रहा है बता दी कि बढ़ते परदोसन को लेकर सरकार ने या फैसला लिया है इससे पहले बढ़ते भाई परदोसन के बज़े से पटना नगर निगाम दानापूर फुलवार सरीप और खगोल में 15 वर्स से अधिक पुराने वहनों के चलाने पर रोक लगा दी गई थी बाड़ी कबर सर्दी जैसे भिसन होगी इस साल की गर्मी मार्च के तीसरे हफते में ही चड़ जाएगा पारा जहा बिहार में इस साल सर्दी सबसे लंबी आउदी तक पड़ी है उसी तरह गर्मी भी खूब सतानी के असंका है अगर मौसमी दसाओं से अचानक कोई बड़ा परिवर्ता नहीं होता है तो मार्च जाते जाते उचतम तापमान 40 डिगरी सेल्सिस के अस्वास पहुचने के असंका है दरसल आएमडी के लंबे समय के मौसम पुरानुमान के मुताबिक मार्च के तिसरे हफते तक प्रदेश का उसत उचतम तापमान 35-37 डिगरी सेल्सिस तक पहुच जाएगा इसके बाद इसमें आहिस्ता आहिस्ता पारा बरता जाएगा आएमडी रिपोर्ट के मुताबिक दच्चने बिहार के प्रदारे इलाकों में पारा उत्तरी माइद और पुर्वी बिहार के तुलना में अधिक रहेगा उत्तरी बिहार में हमाले के तालेटी में मार्च के अंतिर मपती तक परा 30-32 डिगरी सेल्सियस के बीच पहुचने का अशार बताये जा रहे हैं वहीं मुष्ब मिस्टिसों के मुताबिक मार्च जाती जाते परा 40 के बहुत आसपास पहुचने का अशार है आगली बड़ी कबर बिहार मौल के आयस को लेकर तिलंगना कॉंग्रेस की टिपानी पर सियासत तेज राज़त जदोईने की माफि की मांग जहां कॉंग्रेसियों का बिहारी पर तंज लगतार जारी है पहले पंजाब के मुईख मंतरी चरण जीत चन्नी और अब तिलंगना के कॉंग्रेस से दर्च रवनात रेड़ी को बिहारी उसे दिक्कत हो रही है आपको वदा दे कि तिलंगना में उच्छ पदो पर करेरत बिह मौल के आयस अदिकारियों ने पसंद नहीं आ रहे हैं उनको लिकावों टिपनी कर रहे हैं कॉंग्रेस प्रदेश से दर्च रवनात रेड़ी ने कहा कि तिलंगना के मुख मंतरे के चंद्र सिकर राय कर डियने बिहारी हो गया है क्योंकि बिहार के यादिकारी पूरा में बोला था बिहार के बदर्दिकारियों को हर राज़ में जहां वो यादर होता है। बिहार के लोगों के DNA में ग्यान है जिसे चेंज नहीं किया जा सकता है आपको बता दे कि जदो ही नहीं राज़त समेद सभी दलों की निताओं ने इस मामले में खुल कर कॉंग्रेस पर हमला बुला है राज़त ने भी इस मुद्धे पर कॉंग्रेस के लोचना की है राज़त सरकार सरी चेतर में रहने वाले लोगों को स्वच और ताजी सब्जी अपलब्द कराएगी इसके लिए नए बज़न में बड़ी पेमाने पर सहरों में सब्जी बिकर केंदर खुलने की सबना की गई है इसी तरह आने वाले समय में राज के सब्जी 8463 पेक्सो को कम्पिटरी करेट करने की गोसना की गई है इस काम में नाबाड से भी बेत्या मदद ले जाएगी आपको बताती कि समयार को सरकार 12 पेस बज़न में नाबाड और राज सरकार के 50-50 की सबागिता के अदार पर अनुदान सायदा के मायदम से पेक्सो को कम्पिटरी करेट करने का लच रखा गया है इसका मसद पेक्सो के कारियों में पार दसिदा लाना भी है अगली बड़ी कबर बिहार सरकार का बड़ा फैसला टोपर चात्रों को दिया जाएगा लेपटॉप जाने किन इस्टुडेंट के लिए है ये उज़ना जहराज सरकार अगले वर्स से विग्यान दिवस के देने जिला टोपर को लेपटॉप देगी बिग्यान दिवस से पहले एक राजिस्तर या प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी जिसमें इंजिनिरिंग एवं प्रोड़ीक्निक की चात्र भाग लेंगी उनमें से जिला इस्टर पर टोप करने वाले चात्र को लेपटॉप प्रदान किया जाएगा ये बात इस समवार को बिग्यान दिवस के उसर पर बिहार काउंसिलिंग ओन साइंस एंड टेकनोलोजिक के तदवदान पर आजित करकर में बिग्यान एवं प्रोड़गी मंतरी समीत कुमार सिंग ने खई है मौके पर राजिस्तर ये विग्यान प्रतियोगिता राष्ट गनित प्रतियोगिता एवं बाल विग्यान कॉंग्रेस के राष्ट इस्तर की विजिता को प्रुस्कित किया गिया अगली बड़ी कबर हॉली में सराब पर रहेगी बिहार सरकार की नजार सर्च एन डेश्टोई की बाद अब सर्च एन अरेश्ट ओपरेशन जिहाब इहार में देशी सराब के अड़ो को दोस करने बिभाग का पिया थे ड्रोन के समाल से अवेद सराब की रिकावरी में सो गुनातक हिजापा हुआ है विभाग ने पहले चरण में ड्रोन केमरों की मदल से ओपरेशन सर्च एन डेश्टोई चिलाया इसमें बड़ी संक्या में देशी सराब के अड़ो की पहचान कर उनको दोस किया गिया अगली बड़ी खबर स्रम जिवी साथ से संपुरौन करांती सोलो से आने ट्रेने अगले सब्ता से होगी नियमी जीहार रेल यात्रों के लिए रहत की खबर है छिम्मर से रध ट्रेने अब पट्र पर लोटने वाली है पतना से नई दिली जाने आवरे श्रम जरी एक्स एक्सप्रैस साथ मार्ज से नियमित हो जाएगी उत्तरες से नई दिल जाने वाले मागद एक्सप्रेस आट मार्च से नौर्थ इस्ट एक्सप्रेस से 17 मार्च से नियमित होगी अगले सब्ता से अधिकान से ट्रेने नियमित हो जाएगी हुली से पुले ट्रेनों को नियमित होने से यात्रियों को कापी रात मिलेगी साथ आपको बता कि पूरमाइद रेल चेतर में कोरे के करन दिसम्मर से तीन मा के लिए काई टेनों को रद कर दिया गया था इसके लावा काई टेनों के पारे चालन के दिनों में भी कमी की गई थी अगली बड़ी कबर नितीस कुमार के जनम दिन पर सराब चोड़ो दोद प्योका लिया संकल पर जेड़ोई कारकरताओं ने किया रक्तदान जिया बिहार के मुईकी मंतरी नितियस कुमार के जर्मदिन को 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 जर्मद भारतियों को लाने के लिए तीन दिन में 26 फ्लायड से भेजी जाएगी जहारोस का युक्रेन पर हमला लगातार छटे दिन मीं जारी है इस बीच ऑप्रेशन गंगा के ताहत युक्रेन में फस्य भारतियों को वापस लाने का मिसन भी जारी हो गया है इसे लेकर प्रदान मंत करने के लिए बुखा सेश्ट और बुखा पेश्ट के लावा पॉलेंड और इसलोवर के एरपूर्ट का भी इस्तिमाल किया जाएगा अगली बड़ी कबर युक्रेन में अब भी पसे बिहार के साड़े तीन सु स्टुडेन सबसे ज़्यादा मोतिहारे से चोसर पाटना के बे अर्दिस चादर तीन दिन में 83 की हुई वतन वापसी जहां युक्रेन में जारी संगर्स के बेच केंदर सरकार के ऑप्रेशन गंगा से अभी तक 83 बच्चे सुरचित बिहार लोट चुके हैं अभी भी करीब साड़े 300 सो ज़्यादा बच्चों के वहां पसे होने की सु आइडेंटिफाइड किया गया है बैस सरावियों को नितिस सरकार का बड़ा आफर दारों पिकर पक्र पगड़ गए तो बेचने वाले का नाम पता बताए आप जेल जाने से बच जाएंगे जा बिहार में सराव रोकने के लिए सारे जतन करके हार चुकी नितिस सरकार ने नया दाव चल दिया है सरकार में यह ऐलान कर दिया है कि अब सराबियों को जील नहीं भीजा जाएगा सराब पिकर गिरबतार हुआ आदमी अगर यह बता देता है कि उसने सराब कहां से और किसे खरीदी है तो सरकार उसे जील नहीं भीजेगी वैसे सरकारी आमले से जो जानक तो बिवाग की और से कल बकाइदा पे इस कॉंफरेंस कर इसका ऐलान किया गया है आज के लिए आपका स्वाल बताए कि गैस सिलर्णर के दाम बाढ़ने से आम लोगों पर क्या असर पड़ेगा इसका जवाब आप हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताए